अभी तक आपको full stack inventory में एप में transactions के notification आते थे मगर अब आपको email notification आ सकते आपको इसके लिए आपके panel में आपका email ID update करना होगा आपके panel में settings में आपको email notification का एक input देखने मिलेगा जिसमें आपको आपका email update करना होगा जिस पर आपको email notifications आएंगे है आप यहाँ देख सकते हो हमने हमारा email ID यहाँ पर update कर लिया है अब इस mail ID पर वो सारे transaction के mail receive होगे जो app से या panel से किये जाएंगे तो फिर चलिए हम इस app से कोई transaction कर लेते हैं जिससे हमें हमारे mail पर इसका notification केसे मिलता है वो हमें समझेगा हम कोई outdoor transaction करेंगे तो इसलिए हमने आउटवर्ड सेलेक्ट कर लिया है अब कोई item कार्ट में डालेंगे जैसे यहाँ से हम कोई item सेलेक्ट कर लेंगे इसके बाद आपको तो पता है एक basic से quantity जो आपको आउटवर्ड करना है वो हमें यहाँ पर इंटर करना होगा invert है या उटवर्ड है तो वो सेलेक्ट करके सीधा submit पर क्लिक करना है अब यह submit हो गया है आपको पता एप में तो notification आ जाता है उसी दरीके से हमें भी हमारा notification आप में आ गया बट अभी हम mail open करेंगे यहां से अब आपका mail box open कर लेना है आपको अब आप refresh करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपको आपको एक mail receive हो जाएगा full stack inventory का जहां पर आपको इस transaction के details भी देखने मिल जाएंगे अभी काफी basic सा mail आपको receive होगा बट future में इसको हम बहुत update करेंगे अभी आप देख पाएंगे basic से transaction details जिसे date time और किस तरीके का transaction हुआ है यह आपको mail receive हो जाएगा बट इसमें और भी अपग्रेडेशन होने वाले और भी बहुत अभी basic सा है बट काफी अच्छा mail आपको receive होगा जिसमें आपको सारे details मिल जाएंगे तो अगर आपको यह unsubscribe भी करना है तो आपको बस यहाँ से आपका mail हटा देना है और update information पर क्लिक करना है इसके बाद से आपको कोई भी mail receive नहीं होगा इसके बाद आपके mail notification भी disable हो जाएंगे तो बहुत ही easy तरीके से आपको mail notification enable disable करने का system हमने इस वीडियो में बताया है और ऐसे ही और भी updates इस app में होने वाले इस full stack inventory में होने वाले तो इसलिए नए updates और features के लिए इस चैनल को subscribe कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरू कीजिए thank you for watching this video